नमस्कार, capital TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। ब्रेकिंग डाउन में बड़ी खबर दिल्ली शराब घोटाले से जुड़ी हुई आपको बता रहे हैं, जहां ईडी ने एक बार फिर से दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal को बड़ा झटका दे दिया है। ईडी की तरफ से छठा समन जारी किया गया है। अब तक पांचवें समन पे भी Kejriwal ईडी के सामने पेश नहीं हुए थे, पर आज एक बार फिर से ईडी की तरफ से Arvind Kejriwal को छठा समन जारी किया गया है और 19 फरवरी को पेश होने के लिए कहा गया है। तो देखना होगा Kejriwal पेश होते हैं या नहीं, क्योंकि 17 तारीख को भी दिल्ली के राउज एवेन्यू कोर्ट में Arvind Kejriwal की पेशी होनी है। इससे जुड़ी तमाम बड़ी अपडेट आपको बताएंगे। मेरे साथ न्यूज रूम से जुड़े हुए हैं capital TV के एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। सर, छठा समन भी भेज दिया गया Kejriwal को, क्या वो पेशी के लिए जाएंगे या नहीं?
अब तो जाना पड़ेगा, क्योंकि जिस तरीके से Arvind Kejriwal इस पूरे मामले को राजनीतिक रंग दे रहा था, Arvind Kejriwal ने इस समय जो पांच बार ईडी के समन पर जाने से अपने आप को रोक लिया, उसके पीछे वजह क्या बताई गई कि आप पहले ये बताइए कि हमें आरोपी बनाए हैं, दिल्ली के मुख्यमंत्री के तौर पर हमें बुला रहे हैं, आम आदमी पार्टी के मुखिया के तौर पर बुला रहे हैं, आरोपी हैं या फिर हम गवाह के तौर पर हैं। ये पंद्रह क्वेश्चन पूछे। उसके बाद क्या किया कि हम पॉलिटिकल पार्टी के लीडर हैं, आम आदमी पार्टी के कन्वेनर हैं, दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं, तो कभी एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क का हवाला देकर, कभी गोवा में, कभी गुजरात में, कभी पंजाब में जो पॉलिटिकल कैंपेन है उसका हवाला देकर, मतलब आप पूरी तरीके से राजनीति कर रहे थे। ईडी के समन पर टाल मटोल का रवैया अपना रहे थे। ईडी ने अचानक से सत्रह तारीख का इंतजार किए बिना पहले ही छठा समन क्यों भेज दिया? इसके पीछे ईडी की अपनी एक स्ट्रेटजी है कि तुम बहुत दिन से ये बार बार कह रहे हो कि हम बिजी हैं, व्यस्त हैं, इसलिए हम वहां नहीं जा सकते और हमारे खिलाफ कोई ऐसे सबूत नहीं है जिसे हमें जाकर वहां पर जवाब देने की जरूरत है। अब राउज एवेन्यू कोर्ट में जब पहुंची ईडी की टीम और वहां पर जब कंप्लेन किया कि देखिए हमें सहयोग नहीं कर रहे हैं, तो वहां पर कोर्ट ने क्या कहा? कोर्ट ने साफ तौर पर कहा कि भाई Arvind Kejriwal आकर सीधे बताएं सत्रह तारीख को कि क्यों नहीं सहयोग कर रहे हैं, आखिर उनको समस्या क्या है सहयोग करने में।
तो 17 तारीख को कोर्ट में बिना सुनवाई के, बिना Kejriwal की पेशी के, जो ईडी की तरफ से ये 19 तारीख को लेकर समन भेजा गया है, क्या उस दिन ये कोर्ट Kejriwal को कहेगी कि 19 तारीख को आपको पेश होना ही पड़ेगा?
बिल्कुल, अब Kejriwal को बताना है। जैसे ईडी ने तो अपनी बात रख दी, ईडी ने वहां पर Kejriwal की पेशी के लिए समय ले लिया, सत्रह तारीख को Kejriwal वहां कोर्ट में पेश होगा और वहां पर बताना है कि हमें क्या-क्या परेशानियां हैं, इन परेशानियों के कारण हम जा रहे हैं, नहीं जा रहे हैं। उसके पहले ईडी का छठा समन आता है और कोर्ट में एक और नया डेट देने के लिए ईडी के पास एक समन का अधिकार है। तो ईडी की टीम, ईडी के तरफ से वकील वहां कहेंगे, देखिए मिलॉर्ड, हमने तो 19 फरवरी को इनको बुलाया है। अब 17 फरवरी को यह बताएं कि 19 फरवरी को ये हमें सहयोग देंगे, कोर्ट में ही ये निर्धारित हो जाए, बता दें कि ये फिर से कोई बहाना बनाएंगे या फिर हमें सहयोग देने के लिए पूछताछ के लिए आएंगे। अब Kejriwal को कोर्ट में बताना पड़ेगा कि 19 तारीख के किस कारण से हम सहयोग नहीं कर रहे हैं। ये पहले वाली बात तो है नहीं कि अब तक आपने क्या किया, आपने बहानेबाजी की, लेटर लिखा और जाने से अपने आप को रोक लिया।
तो अब तक तो Kejriwal बहाना बनाते हुए आए हैं, कुछ ना कुछ बहाना बना दिया, 19 तारीख को बहाना बना पाएंगे?
देखिए, आप कोर्ट के सामने बहाना क्या बनाओगे? सबसे बड़ी बात तो यह है कि ईडी ने ये समन जो छठा समन भेजा है उसके पीछे का कारण ये है कि 17 तारीख का टाइम है, 17 तारीख को आप में को कोर्ट के अंदर बताना है कि हम क्यों नहीं जा रहे, और उससे पहले एक और समन है, कोर्ट के अंदर आपको जवाब देना पड़ेगा कि हम नहीं जा रहे हैं 19 तारीख को भी। तो फिर जज साहब बोलेंगे ना कि या तो आप सहयोग करें या तो ईडी के पास सेक्शन 50 के अंतर्गत आपको हिरासत में लेकर पूछताछ करने का अधिकार है, और यही मामला कोर्ट के अंदर ईडी उठाएगी कि अगर ये सहयोग करने के लिए तैयार नहीं है तो फिर आप वारंट इशू कीजिए। हम आपके पास आए हैं कि एक ऐसा व्यक्ति जिसके ऊपर एक बड़े घोटाले के मास्टरमाइंड होने का आरोप है, जिसके खिलाफ सारे आरोप आपके पास भी है। दिल्ली हाईकोर्ट में पिछले दिनों सुनवाई हुई संजय सिंह को लेकर, तो हाईकोर्ट ने भी यही कहा जमानत के ऊपर कि देखिए आपके खिलाफ ये ये एविडेंस है, दिनेश अरोड़ा है, तिवारी है, जिसने 2 करोड़ लिए आपकी जगह, और वो आपके बंगले के अंदर कब लेन देन की गई, वहां से कब निकला, ये सारे बयान अगर सत्यापित हो रहे हैं तो आप ये नहीं कह सकते कि दिनेश अरोड़ा तो गवाह बन गया है सरकार का तो वो झूठ बोल सकता है। एक एक जगह निर्धारित किया गया, मीटिंग हुई, सारी सच्चाई सत्यापित है। तो ये डिजिटल ट्रांजैक्शन की बात मत कीजिए। कोई घूसखोरी, कोई रिश्वत, ये बैंक अकाउंट में डाले जाते हैं। जो Arvind Kejriwal की पूरी टीम चिल्ला चिल्ला कर कहता है कि देखिए हमारे खिलाफ कोई सबूत नहीं है, एक पैसा नहीं मिला। कौन सा ऐसा बेवकूफ इंसान होगा जो रिश्वत लेने के लिए कहेगा कि हाँ भाई 20 लाख रुपया मेरे अकाउंट में डाल देना। ये सबको पता है कि बैंक अकाउंट का ट्रांजैक्शन पकड़ा जाएगा। ये सेल कंपनियों के माध्यम से होता है। 10 साल हो गए पीएम मोदी की सरकार है जो इतने सालों से स्विस बैंक के अकाउंट से पैसे वापस लाने के लिए तीन-तीन समझौता हो चुका है और तीसरे लेवल पर चल रहा है। जो सारे लिस्ट भी मौजूद है, लेकिन सरकार की बैरियर है, वो नहीं कर सकती है, किसी दूसरे देश पर दबाव नहीं डाल सकती। तो ये मनीष सिसोदिया, या Arvind Kejriwal या ऐसे कई लोग जो हैं जिनका पनामा पेपर लीक में भी नाम है, ये सारे टैक्स हेवन कंट्री में अगर अकाउंट खुलवाए हैं, वहाँ डायरेक्ट हवाला के जरिए ब्लैक मनी जा रहा है, पैसा जमा हो रहा है, तो सबूत ईडी को यहाँ कैसे मिलेगा? ईडी तो पूरे नेक्सस के आधार पर यह देखती है कि हाँ ये पैसे यहाँ पर आए, इन पैसों को खर्च किया गया या फिर बाहर भेजा गया, जो सबूत है। समीर महेंद्रू के भी सबूत है। और आपने जो एक्साइज पॉलिसी बनाई है, उस एक्साइज पॉलिसी में फायदा किसको हो रहा है? जो इसके स्टेक होल्डर हैं। शराब की कंपनियों को फायदा हो रहा है, मुनाफा हो रहा है, शराब विक्रेता को मुनाफा हो रहा है, और दिल्ली सरकार को लगभग 2.9 हजार करोड़ रुपया का, लगभग 3000 करोड़ रुपए के रेवेन्यू लॉस हुए हैं। तो फिर ये एक्साइज पॉलिसी सरकार के लिए बनाए थे या शराब माफियाओं के लिए बनाए थे? ये सारे सबूत लेकर ईडी ने Arvind Kejriwal के ऊपर चार्जेस लगाए हैं।
सर, तो बिल्कुल ईडी के पास पुख्ता सबूत है। अब 19 तारीख को पेशी के लिए बुलाया गया, क्या माना जाए, क्योंकि मामला कोर्ट भी पहुँच चुका है, छह छह समन अब तक जारी कर दिए गए हैं। क्या 19 फरवरी को Kejriwal गिरफ्तार होंगे?
देखिए, अब ये अंतिम समन है, क्योंकि 17 फरवरी को अगर कोर्ट के अंदर Arvind Kejriwal ये कहता है कि भाई हम नहीं हाजिर होंगे, तो कोर्ट में ही ईडी का कहना यही होगा कि देखिए ये सहयोग नहीं कर रहे, इसका मतलब है कि अब हमें हिरासत में लेना पड़ेगा। ये रिस्क तो Arvind Kejriwal नहीं उठाएगा। ये बोलेगा कि भाई हम 19 तारीख को पेश होने की कोशिश करेंगे, हम सारे अपने दूसरे जो काम हैं उसको सस्पेंड करते हैं और हम पेश होने की कोशिश करेंगे। अब उसके बाद 2 दिन के अंदर Arvind Kejriwal ये प्लानिंग करेगा कि कैसे कितने देर तक जाना है, कैसे हंगामा क्रिएट करना है और दबाव बनाना है पॉलिटिकल कि हमें हिरासत में ना लिया जाए, क्योंकि पता है अगर एक बार ईडी के हत्थे चढ़ गए तो ये मनीष सिसोदिया
और बार-बार तो खुद ही भविष्यवाणी कर रहे हैं कि मुझे ईडी गिरफ्तार कर लेगी, मुझे ईडी गिरफ्तार कर लेगी, ये खुद कह रहे हैं।
बिल्कुल, और ये डर है कि एक साल अगर मनीष सिसोदिया बिना बेल के जेल में रह सकता है, 3 दिन के लिए शादी के लिए, भतीजी की शादी के लिए बाहर आता है, पुलिस वाले साथ खड़े होते हैं, डर से कहता है नहीं नहीं हमारे परिवार के सारे लोग रहेंगे और उस समय 2 पुलिस वाले दोनों तरफ से घेरे रहेंगे, हम वहां भी जेल में हैं। संजय सिंह को बेल नहीं मिल रही है, जो जितने लोग इसमें शामिल हैं, विजय नायर को बेल नहीं है, तो ये लोग जब छटपटा रहे हैं बेल के लिए, नहीं दी जा रही है, तो हमें कैसे मिल जाएगी? हम तो मास्टरमाइंड है। Arvind Kejriwal को ये पता है, इसलिए कोशिश कर रहा है कि जितना ज्यादा समय हो सके हिरासत से बचे, गिरफ्तारी से बचे। लेकिन अब वो समय आ चुका है कि Arvind Kejriwal 19 तारीख हो, 20 तारीख हो, मतलब इस महीने में गिरफ्तार लगभग कर लिया जाएगा।
जी धन्यवाद सर अपडेट के लिए। तो ईडी भी अब एक्शन में है, क्योंकि ईडी की तरफ से Arvind Kejriwal को काफी ज्यादा वक्त दे दिया गया, लगातार बैक टू बैक summons जारी किए जा रहे हैं, पर Arvind Kejriwal अब तक ईडी के सामने पेश नहीं हुए हैं। वो बार-बार ईडी के समन को गैर कानूनी बता रहे हैं, राजनीति से प्रेरित बता रहे हैं, उसको एक साजिश बता रहे हैं। लेकिन अब ईडी के पास पुख्ता सबूत है, जांच पड़ताल लगातार तेजी से आगे बढ़ रही है। ना ही मनीष सिसोदिया को बेल मिल पाई है, ना ही संजय सिंह को। तमाम आरोपी जेल के अंदर है और ऐसे में अब अगला नंबर Arvind Kejriwal का आ गया है। इस बड़ी खबर में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। कैमरा पर्सन रवि के साथ मैं पूजा, capital TV.